हेलो एंड welcome दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ऑटो स्विच का कनेक्शन करना सीखेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा ले ताकि आपको आने वाले वीडियो के बारे में जानकारी मिल सके। जैसा ही दोस्तों आप ये एक थ्री फेस का स्टार्टर है और ये सम्राट का स्टार्टर है, ऑयल वाला है और इसमें ये ऑटो स्विच लगा हुआ है। इसमें कनेक्शन ऑलरेडी हो रहे हैं। तो दोस्तों इसके अंदर जो ये स्विच है, अगर इस स्विच को ऊपर की ओर रखते हैं तो ये ऑटो पे चलेगा और इसको बीच में रखते हैं तो ये बाईपास है, यानी कि और अगर इसको नीचे रखते हैं तो ये स्टार्टर से चलेगा, यानी कि हमको जब भी मोटर चलानी है तो हमें स्टार्टर का प्रयोग करना होगा, यानी कि उसके ऑन ऑफ के बटन द्वारा ही इसको चलाया जा सकता है। तो आइए देखते हैं इसमें कनेक्शन किस तरह किए हुए हैं। तो जैसा ही दोस्तों आप देख रहे हैं, इसमें तीन टर्मिनल दिए हुए हैं, जिसमें आप ये जो लाल तार देख रहे हैं ये तीनों टर्मिनल है। तो इसमें तीन पेज की सप्लाई दी हुई है। तो जो ऑटो के पहले तीन पिन हैं, उन तीनों पिनों को हमें तीनों पेज से सप्लाई देनी होगी, यानी कि जो तीनों वायर है तो इनको हमें तीनों पेज की सप्लाई देनी पड़ेगी, चाहे आप यहाँ से दे चाहे आप की टावर से डायरेक्ट दे, लेकिन इसमें तीनों पेज की सप्लाई हमें देनी है, यानी कि आर वाई और बी जो हमारे पेज है उसकी सप्लाई इसके अंदर पहली तीनों पिनों के अंदर देनी होगी। इसके बाद में जो चौथे नंबर की पिन है उसको हम छठे नंबर की पिन से लूप कर देते हैं और जो पाँचवें नंबर की है वह ऑफ वाले बटन के अंदर जाएगी और जो छः और सात वाली पिन के वायर है वह ऑन वाले बटन से कनेक्ट करने पड़ेंगे। तो जैसा ही दोस्तों आप एक पाँच नंबर का वायर देख रहे हैं, ये ऑफ वाले बटन के अंदर कनेक्ट किया हुआ है और जो लास्ट वाले छः और सात वाले पॉइंट है उसको ऑन वाले बटन में और पाँचवें नंबर के को ऑफ वाले में कनेक्ट करना पड़ेगा।
इसी तरह इस ऑटो स्विच में कनेक्शन किए गए हैं, यानी कि पहले तीनों पिन में थ्री फेज की सप्लाई और चौथे को छठे नंबर छठे नंबर से कनेक्ट करेंगे और पांचवे वाले को ऑफ वाले बटन से और जो छः और सात वाले हैं उनको ऑन वाले बटन से कनेक्ट करेंगे। दोस्तों, ऑटो स्विच लगाने का मेन पर्पज़ यही होता है कि ये हमारे पेज को प्रिवेंट करता है, यानी ये अगर एक पेज इसमें नहीं आता है तो ये मोटर को नहीं चलाएगा, यानी कि हमारी मोटर भी सेफ रहेगी। अब इसमें जो ग्रीन और रेड एलईडी दी हुई है, इसका मतलब है अगर ग्रीन एलईडी जल रही है तो हमारा ऑटो काम कर रहा है, और अगर रेड वाली लाइट जलती है इसका मतलब हमारा ऑटो काम नहीं कर रहा है। अगर आपको इस इस वीडियो में जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। धन्यवाद।